जनतादल उनाइटेड बड़े ही नीडनायक दोर से गुजर रही है जदियू के पुर्वराष्टिय द्यक्ष ने इस्तिपा दिया है और इस्तिपे के बाद अभी जदियू के अंदर एकदम सांती भड़ा महौल है ये इसलिए भी कि आर्सीपी सिंग के खिलाफ पार्टी लाइन से बाहर जा कर समर्थन करना भी नेताओं को भारी पर सकता है और आर्सीपी के खिलाफ बोलना भी भारी पर सकता है ऐसे में आर्सीपी सिंग को लेकर जहां एक तरफ सभी नेता समंजस की इस्तिती में है लेकिन अब तो वो पार्टी से बाहर हो चुके हैं लेकिन वही दूसरी तरफ है नितीश कुमार के पुराने साथी ने RCP के माध्यम से नितीश के कई राज खोल डाले हैं तस्वीरे जो निकल कर सामने आ रही हैं वो जैदिव नेता की है जैनरतादल युनाइटेट से बाहर हो चुके अजय आलोक ने सपष्ट किया है और अजय आलोक लगातार जदिव को लेकर बोलते रहे हैं अभी कुछ दिन पहले ही उन्हें पार्टी से बाहर करास्ता दिखाया गया था उन्हों लिखा है कि लोजी अब RCP जी ने इस्तिपा दिया है लेकिन अब आने वाले दिनों में जब सबूत के साथ खुलासे होंगे तब क्या होगा बिहार में राजनीतिक बंप फूटने वाला है जो कयास इन्होंने लगाए हैं अगर उसके जर्ये यह देखे तो यह बड़ा जमेला होता हुआ जनतादल उनाइटेट के जादियू के अंदर कोई न कोई बड़ा बंप फूटने वाला है हला कि आरचीपी सिंग क्या बयान देते हैं आर्चीपी सिंग्यश कैसे अपने आपको हेंडल करते हैं क्या जनतादल उनाइटेट के आंधीर क मामलों को वह स़ारोजनिक करते हैं ये भी एक बड़ा सवाल रहेगा अब इन सभी सवालों के साथ है आर्सीपी सिंग को लेकर अजया लोक ने जो कयास लगाए है उससे तो यही साबित होता है हाला कि अजया लोग ने नितीश कुमार को लेकर तलकिटीपनिया की है उदर बात की जाए तो RCP सिंग ने भी तलकिटीपनि की और कहा कि 2 घंटे नितीश कुमार का भूजा पाटी चलता है और 18 घंटे काम करने में 5 घंटा टाइम पास करना दो गंटे भूजे खाना ये सब नितीश कुमार का काम है तो ऐसे में और कौन-कौन से राज खुलेंगे और कौन-कौन सी बाते सरोजनिक पटल पढ़ाएंगी ये बिहार की सियासत में कोई बता नहीं सकता है देखना है होगा आने वाले दिनों में बिहार में जो बड़े फैसले लिये जाने हैं उनों फैसलों में क्या नितीश कुमार की सहबागिता होगी या ललन सिंग बतो राष्टी है देख जा सारे फैसले लेंगे लेकिन इसे बीच आर्सीपी सिंग को लेकर जो लगतार खबरे आ रही है वो कहीं न कहीं अचांबीत करने वाली हैं जिरो धन्ने वागी